गुड इवनिंग जैहंद और मेरे साथ है इस समय हमारे मोटा भाई धरमेश परमार जी जो की एमदाबाद के रहने वाले हैं और डेली में काम करते हैं और इन्होंने अपनी काश्मी टू कन्याकमारी राइट को अंजाम दिया है और वो भी सिर्फ साथ दिनों में इन्होंने एक रिकॉर्ड पूरा किया है सो सुनते हैं धरमेश भाई की कहानी उनी की जुबानी उनके एडवेंचर राइट के बारे में धरमेश भाई गूड इवनिंग फ्रेंड्स मोजो की अगर बात करें तो मेरे इसके साथ लाश्ट दो साल से उपर से दोस्ती है अभी तक मोजो के साथ मैंने असीजार किलोमेटर से उपर राइट कर चुका हूँ और इस असीजार की राइडिंग में अभी तक कोई मेजर ब्रेकडाउन मेरा नहीं हुआ है ना कुछ तक्वीश हुई ना प्रॉब्लम हुए है राइट की बात करूं तो हमने कश्मीरी टु कन्या कुमार अब शोला सप्टेमबर दोजार अठारा से स्टार्ट किया था ले से जो हमें कंप्लीट करनी थी कि वही पाइस तारीक को एनिहाव हमें एक गन्या कुमारी पहुचना है जिस पार्टू चंडीगर के बिच में जैसे हमने कॉक्सर को रोश किया था और तूवर्ड रोता हम चड़ रहे थे तो मेरा राइट सेड था मोजो का फोर्ड जो था वो लिकेज हो गया इस कंडिशन में भी मैंने उसको चलाता रहा ऑफ रोडिंग करता रहा ऑफ रोडिंग मेरी स्पेड रहती थी शार्ट की तकरीबन तकरीबन और बहुत थे मर था स्लस्मी था वहां पर इसका इंडूरंस इतना है कि कहीं पर भी रुकी नहीं है और मुझे सेफ ली उसने वहां से भी क्रॉस करा के पूरा मैं दिल्दी तक आया केटू के मेरा कंप्लेट भी हो चुका है अब मैं रेकरन टू होम मैं पैंगलोर पहुचा हुआ हूँ मेरा अगला प्लान है यहां स मैं गोवा जा रहा हूँ गोवा से एंड़ाबाद एंड़ाबाद टो देल दी मेरा यह शेडूल है यह राइट का पास्त की बात करूं तो महिंद्रा मुझो के साथ मैंने बहुत सारी राइड्स की है बहुत सारी यादे जूड़ी हुई है उतरान चल इमाज को की राइड बहुत किया हुआ है अपर मस्टेंग चाइना बोडर नेपाल तक हम जा चुके उससे जिसमें हमने गाडी का भी इंडियरंस हमें पता चला कि क्या है और हमारा इंडियरंस पता चला कि हम कहां लेवल तक हम अपने आपको खीच सकते हैं इसके इलावा भी हमने वोराइड मे वोर्टर क्रोसिंग अप्टू दा सीट लेवल हमने किया है जो भी फोर्स इतना था कि अगर हम गलती से खड़े रह गए तो पानी हमें खीच के ले जा सकती है इसना उसका फ्लो था कौके एग्जॉस्ट अगरा सा पानी में रहोगा पूरा का पानी में था फिर भी हम उसक तो फोर्टल से मैनेज करके हम निकाल दिया था जो काली गंडी की नदी में पूरी की पूरी पानी में गिर गई थी और पानी के अंदर बिल्कुल डूबी हुई थी मतलब ओ दिखी नहीं रही थी फिर भी उसको उसको खड़ा किया बहार निकाला उसको थोड़ी देर पान उसको जाम के लिए तिन चार सेल में, मिनध मिन रबन करने के लाएक हो इंड़िया विल्क कोई दिक्कत नहीं हाई हुई उन्यूर। तो अफर मस्तै क्यreibtा हैं उनके लिए अमें बहुत कुछ उपर्ट कुछ सिखाया हैं विंटर गंगोतरी भी हमने किया है इसने यह लदाफ मेरी दो महिने में दो बार हुई है तोड नहीं है इवन एंजिन तो इतना रिफाइंड है कि अभी भी रोरिंग कर रही है कि अभी जब भी मैं निकलूंगा वो मेरी स्पेड वई रहती है एक फर हमस्क फर फोड़ल्ड परन तेЫः निकलो और कोई स्ट्रेस निहीं हुता devotee इंजिन पर पूरे दें चल हाने बढ़ कि अफेवी कि देनी क्राइक पर बू करšेऊंग लगभी पर लो हमें पर्समोटी कि एक शेग्मेण में सख्ता हूं कि इसका फोड़ नहीं है और न मैं डिस्क्लोज नहीं करूंगा लेकिन हा इतना है कि बड़ी ब्रांड होने के बावजूद भी सो नोजी है एंजीन वाइबरेशन इस तू मुझ देखने के बाद मैंने कम से कम एक सटिस्टिस्टेक्शन है कि मेरे पास मोजो है बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके दर्मेश भाई और उमीद करते हैं फिर से आपके साथ बैठेंगे फिर से आपकी कोई अच्छी राइट के बारें बात करेंगे और इसी तरह से मुझो आपका साथ निभाती रहे और आप दोनों मिलकर नए-नए किर्टिवान इस्था